दुनिया भर के बाजारों से है ढेर सारी खबरें, लेकिन संकेत मिले जुले। और कल की शानदार तेजी के बाद क्या आज दस नौ सौ को पार निकल पाएंगे, टिक पाएंगे, तेजी और बढ़ेगी या फिर ट्रेडिंग रेंज के ऊपरी स्तरों से फिर से आएगी मुनाफा वसूली? बड़ा सवाल है, मिलेगा इसका जवाब फर्स्ट Share Bazaar Live में। आप सबका स्वागत है, नमस्कार, मैं हूं अनिल सिंघवी।
और मैं हूं डिम्पी कालरा। तो ब्रेक्जिट का इशू अपने आप में है तो भले यूरोप का, लेकिन भारतीय बाजारों या फिर ग्लोबल Markets में जितनी छाप होनी चाहिए उतनी दिख रही है। कुछ ज़्यादा बड़े डर घबराहट तो नहीं देखने को मिल रही है। ये बात हम कल भी डिस्कस कर रहे थे कि ब्रेक्जिट अपने आप में भले उनके देश का इवेंट बहुत बड़ा हो सकता है, लेकिन हमारे जैसे देशों का या फिर ग्लोबल Markets के लिए ये इवेंट एक सिर्फ एक, आ, एक सिर्फ फॉर्मेलिटी भर है, जिसके बारे में ज़्यादातर लोग जानते ही थे।
इवेंट बड़ी है, राजनीति के लिहाज से ज़्यादा बड़ी है, इकोनॉमी के लिहाज से बड़ी है, थोड़ी कम बढ़ी है, मार्केट के लिहाज से और कम बढ़ी है। सिंपल चीज ये, क्योंकि अल्टीमेटली देखिए बाजारों के लिए क्या जरूरी है, बाजारों के लिए ये जरूरी है कि कुछ अनएक्सपेक्टेड झटका ना लगे। जब तेरेसा मा-, तेरेसा मे वहां पर दो सौ तीस वोटों से आ रही है, तो इसका मतलब बाजार को पहले से पता है ये रिजल्ट आने वाला है, ऐसा नहीं कि अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट है। और इसलिए हम कल भी बात कर रहे थे कि ब्रेग्जिट का जो भी डिसीजन हो, एक परसेंट ऊपर एक परसेंट नीचे, इससे ज़्यादा बाजार असर नहीं दिखा सकते। तो एक परसेंट तो नॉर्मल केस में भी डिम्पी ऊपर, ऊपर नीचे हो जाते हैं। अब अगले दो तीन दिन बड़े इंपॉर्टेंट है ग्लोबल Markets के लिहाज से। भले मार्केट बड़ा मुंह ना दे, लेकिन आगे बाजारों के लिए कुछ अहम संकेत मिलने वाले। पहला, आज शायद उनका अविश्वास प्रस्ताव संसद में आज पेश किया जाएगा। उम्मीद तो यही कि वो बचा लेंगे, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। सरकार का बचना और ब्रेग्जिट होना नहीं होना दोनों अलग चीज़ें हैं। और हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ की तरह नहीं कि जो सरकार ने डिसीजन लिया सारे सांसद उसी तरफ डिसीजन उसके पक्ष या विपक्ष में वोट डालते हैं। वहाँ पर किसी चीज़ पर अगर वो असहमत हैं तो अलग भी डालते हैं, जो आपने देखा भी। तो संभावना पूरी है कि सरकार तो बच जाएगी। अब तीन दिनों के भीतर नया प्लान उन्हें सौंपना है। अब वो प्लान क्या होता है, क्या वो फिर से रेफरेंडम की तरफ जाती है, मतलब कि क्या फिर से आ, ब्रिटिश नागरिकों की तरफ जाती है, कहती है कि भाई हम अलग स्ट्रक्चर करके डील लाना चाहते हैं। तो ढेर सारी चीज़ें, और ये मामला जल्दी सुलझने वाला है नहीं। और जब मामला जल्दी सुलझने वाला नहीं हो तो उसका डर भी कम हो जाता है कि हमें पता है कि चार छः महीने चलेगा काम। तो ऐसे में मुझे नहीं लगता कि बहुत डरने घबराने की ज़रूरत है। हाँ, अगर टेरेसा मे का अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है और उनकी सरकार गिर जाती है, तब भले एक बार की ग्लोबल मार्केट थोड़े खराब हो सकते हैं, बट मुझे नहीं लगता उसका एक दिन से ज़्यादा कोई असर है। तो हमें ब्रेग्जिट को लेकर बहुत चिंता करने की जरूरत नहीं है।
ठीक है, भारतीय कंपनियां भी वहाँ पे काफ़ी है, ऑटो है, ऑटो एंसिलरीज कंपनीज का काफ़ी एक्सपोजर है, उनके लिए क्या मायने समझे?
देखो, जिस तरह के वोट आए उसको देखकर तो लग रहा है कि लोग चाहते नहीं कि ब्रेग्जिट हो।
हम्म।
जो डेढ़ दो साल पहले डिसीजन लिया उसके उलट डिसीजन आता हुआ दिख रहा है, या फिर नो डील ब्रेग्जिट। तो मुझे लगता है कि आ, एग्जैक्ट डिसीजन क्या होता है फाइनल और कितना जल्दी होता है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन में बना रहता है तब तो जो भारतीय कंपनियां वहाँ कारोबार कर रही है उनके लिए अच्छी बात है ही, बढ़िया है, पॉजिटिव है।
हम्म।
लेकिन अगर बाहर निकल जाता है तो कौन सा हमें नहीं पता कि बाहर निकल रहा है, ये तो डेढ़ साल पहले से ही फैसला हो चुका है, अब तो मुहर ही लगनी बाकी है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की कंपनियों के लिए वहाँ से कुछ खराब होने वाला नहीं है, या तो न्यूट्रल होगा या पॉजिटिव होगा।
हम्म।
बाहर निकल गया कुछ डील के साथ निकला तो भी ठीक है, और नहीं निकला तो और भी अच्छी बात है। तो मैं तो अच्छी तरीके से देख रहा हूँ कि हमारी कंपनियों को वहाँ पर जो हिंदुस्तान की कंपनियाँ जो यूरोप में कारोबार कर रही है उनके लिए और क्या खराब होगा, पहले से पता ही है ना कि ये तो होना है।
हाँ, हाँ। ठीक है, इस प्रोसीडिंग के बारे में तो खैर काफ़ी हद तक पता ही है। और दूसरी बात है कि कल आखिरी के सेशन में जब सबको पता था कि ब्रेग्जिट को लेकर वोटिंग हो रही है, टाटा मोटर्स और टाटा मोटर्स के डीवीआर में बाकायदा खरीदारी हुई है, अच्छी खरीदारी हुई है। अब जरा आज के संकेतों में एक ब्रेग्जिट तो इंपॉर्टेंट था ही था, कुछ और अहम ट्रिगर्स भी हैं, जरा वो भी देखते हैं। खासकर कच्चा तेल, जिसमें स्टिमुलस की बात हुई है चाइना के अंदर, वहाँ से थोड़ा सहारा मिल रहा है। चाइना कंज्यूम बहुत बड़ा कंज्यूमर है क्रूड का, तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है क्रूड। दूसरा करेंसी जो वापस से वीक हो रहा है। कल के सेशन में हमने इकहत्तर के नीचे पहले एक बार खोला था, लेकिन क्लोज होते होते वापस इकहत्तर तेरह पे चले गए, तो एक और ट्रिगर ये रखने वाला होगा ध्यान में। और साथ ही साथ कई कंपनीज के नतीजे, जिसमें जी एंटरटेनमेंट के नतीजे आए हैं, एम सिक्स के नतीजे दमदार रहे, कल भी आपको एक अच्छा मुनाफा मिला होगा, आज और कुछ नतीजों पर भी असर पड़ेगा। तो आज इन सभी ट्रिगर्स के साथ हम बढ़ रहे हैं आगे। लेकिन ग्लोबल मार्केट में
इससे पहले ग्लोबल Markets में हमने ब्रेग्जिट तो जिक्र किया, लेकिन चीन की तरफ से स्टिमुलस पैकेज की बात जो हो रही है नहीं, ये बड़े काम की है, इसको हल्के में नहीं लेना चाहिए। वो इसलिए कि मैं पिछले दो स्टिमुलस पैकेज आपको याद दिलाना चाहता हूँ, दो या तीन। पहला अमेरिका में हुआ लेमन ब्रदर्स के बाद, और तब से दस साल तक अमेरिकी बाजारों में तेजी है।
हम्म।
दूसरा स्टिमुलस पैकेज कह सकते हैं या यूरोप में जो हुआ कि बैंक्स को फंड्स दिए गए हैं, सिस्टम में लिक्विडिटी डाली गई, आप देखिए यूरोप की इकोनॉमी रिकवरी।
हम्म। हम्म।
तीसरा जापान में हुआ।
हम्म।
अब अगर अमेरिका के बाद चाइना स्टिमुलस पैकेज लेकर आता है अपनी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, तो देखिए बहुत बड़ी चीज़ है। इस वक्त ग्लोबल ग्रोथ के दो इंजन है, अमेरिका और चाइना।
हम्म।
अगर अमेरिका के इंजन में थोड़े स्लो डाउन के संकेत हैं या फिर उनका फेड चाहता है कि धीरे धीरे हम लिक्विडिटी निकालें सिस्टम से ताकि वहाँ इन्फ्लेशन बढ़े और ग्रोथ थोड़ी ठंडी हो, बहुत ज़रूरत से ज़्यादा इकोनॉमी भागना भी ठीक नहीं है, जो कि संकेत आ रहे हैं। ब्याज दरें बढ़ने से डर यही है ना, डाउ अगर इतना नीचे आया है ऊपरी स्तरों से तो इसी वजह से आया कि लोगों को डर है कि कहीं ग्रोथ स्लो नहीं हो जाएगी।
हम्म।
लेकिन अगर एक इंजन आपका थोड़ा ठंडा होने लगे और दूसरा इंजन काम करने के लिए तैयार हो जाए, जो कि चीन से हो सकता है, तो कंजम्पशन के लिहाज से चीन भी उतना ही बड़ा मार्केट है, है ना।
बिल्कुल है।
तो ये अगर चीन की तरफ से ये संकेत आते हैं कि हम स्टिमुलस पैकेज देंगे, ये बड़ी चीज़ हो सकती है और ये ग्लोबली और स्पेशली कमोडिटी stocks के लिए गेम चेंजर हो सकता है। चीन का स्टिमुलस पैकेज आते ही आप ये भूल जाए कि मेटल्स खराब होंगे, फिर मेटल्स वेटल्स बहुत भागेंगे और ग्लोबल Markets में आप जो हमारी ग्लोबल कंपनियां जिनके चीन में कारोबार है या दूसरी जगह उनमें बड़ी अच्छी तेजी आती हुई दिखेगी।
हम्म।
तो चीन का स्टिमुलस पैकेज कब आता है, किस रूप में आता है, ये देखना जरूरी होगा। लेकिन एक चीज़ साफ दिख रही है कि चीन अगर स्टिमुलस पैकेज सोच रहा है और वो उस वक्त सोच रहा है जब ट्रेड वॉर को लेकर उनकी अमेरिका से बातचीत चल रही है, तो इसका मतलब एक और भी निकलता है और वो ये कि चीन को ग्रोथ की चिंता है और ग्रोथ की चिंता के केस में वो ट्रेड वॉर के लिए अमेरिका से बहुत ज़्यादा लड़ेंगे नहीं, समझौते की तरफ आएंगे। तो ये दोनों चीज़ों अगर मिलाकर देखें आप तो ग्लोबल मार्केट से संकेत बहुत अच्छे आ रहे हैं।
हाँ ठीक है, ये दूर की एक सोच अच्छी है और साफ दिख भी रही है कि अगर स्टिमुलस पैकेज दिया जा रहा है तो अपनी अर्थव्यवस्था को स्ट्रॉन्ग करेंगे और दूसरा पड़ाव लड़ाई का वो तो होगा ही नहीं,
क्योंकि हाँ, क्योंकि नहीं तो हम रोज आज सुबह, अभी सुबह, दिन दोपहर शाम की बात करते रहते हैं, लेकिन कभी कभी आपको थोड़ा सा लॉन्गर व्यू लेना चाहिए, समझना चाहिए कि दुनिया भर में क्या चीज़ें हो रही है और उसका लॉन्गर टर्म क्या असर पड़ सकता है दुनिया भर के बाजारों में, हमारे बाजारों पर।
लंबा सोचना होता है। बिल्कुल
तो ये दो तीन चीज़ें जो हो रही है और समझिए इसके साथ ही यूरोपियन यूनियन और ब्रेग्जिट वाला मामला भी सुलझ जाए, तो ये तीन चार चीज़ें अगर सुलझती है तो कौन जाने कि वापस से global markets life time high की तरफ बढ़ जाए।
ठीक है, इंटरेस्टिंग। और भारतीय बाजारों ने कल इसका एक छोटा सा मुजाहरा भी पेश किया आपके सामने, एक ही दिन के अंदर डेढ़ सौ पॉइंट Nifty चला। खैर इस बीच हम संकेत की बात कर रहे हैं तो एफ आईज काफ़ी पॉजिटिव दिखे कल।
बहुत ही दमदार संकेत है एफ की तरफ से और बड़े दिनों बाद इतने तगड़े संकेत हैं, एफ के भी हैं, घरेलू फंड्स के भी। एफ एन ओ के संकेत न्यूट्रल साइड पर, न्यूट्रल से हल्के पॉजिटिव साइड पर भी रख सकता हूं, लेकिन एक डेटा की वजह से न्यूट्रल किया, अदरवाइज तो पॉजिटिव ही कर लेता। सेंटीमेंट पॉजिटिव हुआ है कल की तेजी के बाद और ट्रेंड फिर से पॉजिटिव की तरफ, पॉजिटिव क्या बढ़िया स्ट्रॉन्ग वाला हो रहा है। हालांकि थोड़ा बैंक Nifty जितना मजबूत चाहिए था उतना हुआ नहीं, फिर भी ट्रेंड पॉजिटिव है।
ठीक है,
आज के लिए एक बा, बात करना चाहता हूँ। कल दो, पिछले दो तीन दिन से हम ये कह रहे थे कि दस सात सौ पच्चीस, दस आठ सौ पचहत्तर वो रेंज है क्लोजिंग बेसिस पर जिसमें बाजार वोलेटाइल रहेगा। कल पहली बार कोशिश की है कि दस आठ सौ पचहत्तर के ऊपर की क्लोज मिले और मिली।
मिलिए।
मुझे सिर्फ आज एक और चाहिए, एक क्लोज, भले दस पॉइंट नीचे दे दो आप कल से, दस आठ सौ पचहत्तर के ऊपर की एक क्लोज आज और दे दीजिए तो मेरे लिए कंफर्म ब्रेकआउट हो जाएगा ऊपर की तरफ कि बाजार ऊपर भागने को तैयार है। और दस नौ सौ दस अगर इसके ऊपर आज बाजार बंद होता है तो आंख बंद करके और तेजी करिए आप।
अच्छा, तेज़ी में कोई Profit बुकिंग भी नहीं करनी है,
ना ना फिर इतनी जल्दबाजी ना, ना करें। दस नौ सौ दस के ऊपर अगर आज क्लोज होता है और और ज़्यादा सेफ चलना है, दस नौ सौ पच्चीस के ऊपर क्लोज हो गया तो फिर ये ग्यारह हज़ार एक सौ पचास, ग्यारह हज़ार दो सौ जा रहा है।
ठीक है। लेकिन कल के एक आज आप एक क्लोजिंग और क्यों चाहते हैं कि कल की क्लोजिंग पे कम ट्रस्ट है?
दस वो इसी सीरीज में। हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल है, ये इसलिए चाहता हूँ डिम्पी, बहुत सही सवाल आपने सही पूछा। परसों की क्लोजिंग याद है आपको, दस सात सौ सैंतीस। उस दिन ऐसा लग रहा था कि क्लोजिंग बेसिस पे बाजार नीचे की तरफ ब्रेक ब्रेक डाउन कर रहा है, दस सात सौ के नीचे भी फिसले कुछ मिनटों के लिए, दस छः सौ बानवे का लो था।
गए थे, हाँ।
तो कभी कभी क्या होता है, एक दिन के मूव से आप एकदम डिसीजन ले लें बाजार आपको गलत कर देता है।
हम्म।
अगर उस दिन दस सात सौ तोड़ा इस तरह की क्लोजिंग हो तो हमें कॉन्फिडेंस था कि नहीं दस सात सौ पच्चीस के नीचे आज बंद नहीं होगा, और हुआ भी नहीं, परसों की बात है।
हम्म हम्म।
हो जाता तो, तो उस दिन यही लगता ना कि रेंज के रेंज के नीचे ब्रेक करने को तैयार है, हाँ अगले दिन गैप अप हो गया।
नीचे हाँ, और अगले दिन गैप अप हो गया।
तो इसलिए आज भी वही सिचुएशन है, इसलिए मैं एक दिन और चाहता हूँ कंफर्म हो जाएगा काम, फिर पक्का है, हम भी पूरे कॉन्फिडेंस से बोल सकते हैं। तो अगर आज दस नौ सौ पच्चीस के ऊपर क्लोज होता है ना, तो आंख बंद करके ग्यारह हज़ार एक सौ पचास, ग्यारह हज़ार दो सौ की तैयारी करिए।
वेरी नाइस। आज पहली बार ग्यारह हज़ार हम कई दिनों बाद आपके मुंह से सुन पा रहे हैं कि हाँ ग्यारह हज़ार की अब तैयारी कर लीजिए। तो फिर आज की रेंज क्या? आज की छोटी और एक्सट्रीम रेंज दोनों।
आज की रेंज, हाँ छोटी रेंज है दस आठ सौ पचास, दस नौ सौ पच्चीस, ये है छोटी पचहत्तर पॉइंट की रेंज।
हम्म
और अगर दस आठ सौ पचास के आसपास खुले और अभी का जो माहौल है तो वहाँ तुरंत खरीदारी कर लीजिए।
हम्म
और मैं तो अभी भी आपको ये स्ट्रॉन्ग बॉल कॉल दूंगा कि तीस पॉइंट SGX Nifty नीचे था तो तीस पॉइंट अगर नीचे आपको शुरुआत मिलती तो खरीद ही लेना चाहिए।
हम्म हाँ।
अगर आ,
अब कम हुआ है, अब बारह पॉइंट रह गया सिर्फ।
अच्छा बारह ही रह गए, अच्छा <laughs> अरे हांगकांग,
SGX Nifty एक बार SGX Nifty वापस दिखाना, पहले तीस था, अब हांगकांग भी कवर कर गया, बारह तेरह पॉइंट है। हांगकांग में तो शायद पचास साठ पॉइंट ही गिरावट रह गई होगी, एक बार तो साढ़े तीन सौ पॉइंट की गिरावट थी जो शुरुआती टिक आया था, नब्बे पॉइंट।
अरे मैं आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं ये शुक्र मना रहा था कि सुबह जितना नीचे खुले उतना बढ़िया है, <laughs> मतलब तुरंत खरीदें। एनीवे मुझे अब तो लग भी नहीं रहा कि अगर नब्बे अस्सी नब्बे पॉइंट हांगकांग नीचे तो हम नीचे भी खुलेंगे, हरे निशान में खुल जाए बड़ी बात नहीं है ऐसा।
हम्म
एनीवे लेकिन ये रेंज है दस आठ सौ पचास, दस नौ सौ पच्चीस, मीडियम रेंज दस आठ सौ से लेकर दस नौ सौ पचास की है, ये है मीडियम रेंज। और एक्सट्रीम रेंज दस सात सौ पचास से दस नौ सौ पचहत्तर। आज मैं एक्चुअली दस नौ सौ पचहत्तर ऊपर की तरफ मान के चल रहा हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि दस नौ सौ पचहत्तर ग्यारह हज़ार ये वो लेवल है जहाँ पर हम थोड़े रुकेंगे, तो इसलिए आज मुझे उसे पार करने की जल्दी नहीं।
ओके।
लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं होगा, होने की संभावना बनती है, लेकिन मुझे सबसे बढ़िया बात डिम्पी जो बाजार में लग रही है, बाजार की स्पीड, ये रुक रुक के जो चल रहा है ना, ये बेस्ट है।
हम्म हम्म हम्म
मुझे बहुत भागने वाला या, या बहुत तेजी से गिरने वाला बाजार नहीं चाहिए।
हाँ, मिस आउट फीलिंग नहीं होनी चाहिए।
हाँ, ये ट्रेड करने का मौका। ऐसे बाजार में क्या होता है, आपका कन्विक्शन काम आता है, है ना।
हाँ।
दोनों तरफ के लोगों के लिए बराबर मौका है, जिसका जो कन्विक्शन सही होगा उसको फायदा होगा।
हम्म
अगर आपका तेजी का कन्विक्शन है और आप होल्ड करेंगे, धीरे धीरे बढ़ना चाहिए। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि आज दस नौ सौ पचहत्तर ग्यारह हजार पर जाकर रुके। डेटा को जितना बाजार रेस्पेक्ट करेगा, जिस अहम डेटा के आसपास सपोर्ट लेगा या ऊपर रुकेगा, वो बाजार सबसे बढ़िया है और अभी तक ये हो रहा है।
हम्म
इसलिए मैं चाहता हूं कि आज ग्यारह हजार पार ना करें, ग्यारह हजार के आसपास रुके तो ये बेहतर होगा।
हम्म
तो इसलिए मैंने आज का रेंज वहां रखा है। बैंक Nifty बहुत टाइट हो रहा है रेंज इसका, सत्ताईस तीन सौ सत्ताईस पाँच सौ आज की छोटी रेंज है, सत्ताईस दो सौ पचास से सत्ताईस छः सौ मीडियम रेंज है और सत्ताईस हज़ार एक सौ पचास से सत्ताईस सात सौ पचास ये एक्सट्रीम रेंज है। अब बैंक Nifty के लिए क्या है, दो दिनों से बैंक Nifty थोड़ी सी अंडर परफॉर्मेंस, क्या कह सकते हैं कि कम अच्छा ट्रेड कर रहा है।
कल पैसे नहीं बने लेकिन बैंक Nifty में लोगों के ज़्यादा।
तो बहुत ज़्यादा पैसे नहीं बने Nifty के मुकाबले।
डेढ़ सौ पॉइंट तो बने डिम्पी, ऐसा मत कहिए।
नहीं सर, डेट नहीं नहीं सर, डेट Nifty
देखिए हमने सुबह बोला था जहाँ खुले वही खरीदिए, सत्ताईस तीन सौ के आसपास, सत्ताईस चार सौ के, सौ पॉइंट तो कम से कम बने।
वो तो ज़बरदस्त था, उसमें तो कोई दो राय नहीं। हमारा सत्ताईस चार सौ का टारगेट था, डॉट सत्ताईस चार सौ पे हमने बैंक Nifty को बंद भी किया।
और दस आठ सौ आठ जहाँ खुले Nifty वहीं खरीद लीजिए।
हाँ, लेकिन ये जो फ्रैक्शन जो डिफरेंस दिखा कल Nifty और बैंक Nifty के अंदर, ये क्यों दिखा? ये वीकली एक्सपायरी का वेट हो रहा है या फिर कुछ और था रिजल्ट्स?
रिजल्ट्स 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 के हिसाब से। इंडसइंड बैंक ने ट्रेंड अच्छा नहीं बनाया है प्राइवेट बैंक्स के लिए, तो अब एक दो रिजल्ट देखने पड़ेंगे ना।
हम्म
मिड के प्राइवेट बैंक्स के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं, दिग्गजों में अभी तक वो मजा नहीं है, इसलिए कर्नाटक के अच्छे हैं, इंडसइंड और आपके आज डीसीबी के आने वाले अच्छे रहेंगे, साउथ इंडियन बैंक के भी उम्मीद है कि अच्छे होने होने चाहिए।
हम्म जैसे कर्नाटका के ठीक आए नंबर्स। हम्म
तो रिजल्ट्स के हिसाब से थोड़ा सा सावधानी वाला माहौल है बस।
अच्छा,
और वैसे भी एक चीज़ समझ लीजिए, कौन सा ज़्यादा तीन सौ रुपये से हमारे सारे एक्सपर्ट्स लगातार आईसीआईसीआई बैंक रिकमेंड कर रहे हैं, आ गया ना, तो इनका सिस्टम ही ऐसा ही है, तीन दिन रुकेंगे, एक दिन वापस तेज दौड़ लगाएंगे।
हाँ बिल्कुल
तो मुझे डर नहीं है सब बैंक Nifty में।
ठीक है, इंटरेस्टिंग है। तो बैंक Nifty की आज की रेंज आपने एक बार नोट कर ही ली होगी।
हाँ, क्लोजिंग बेसिस पे आज दो स्टॉप Loss लाया हूँ और मैं दोनों बहुत ऊपर करके लाया हूँ।
अच्छा,
और दस आठ सौ Nifty का, दस आठ सौ के नीचे Nifty बंद हो तो क्लोजिंग बेसिस पर तेजी की पोजीशन कम करें, खत्म नहीं करना है, कम करना है। और सत्ताईस दो सौ पचास बैंक Nifty का लेवल है, जिसके नीचे अगर बैंक Nifty बंद होता है तो तेजी की पोजीशन कम करना है। अब आज ट्रेड करने का तरीका, स्टॉप Loss मैंने थोड़ा दूर दिया है Nifty का, दस हज़ार आठ सौ के स्टॉप Loss से आपको करनी है खरीदारी।
हम्म हम्म
दस नौ सौ, दस नौ सौ पच्चीस, दस नौ सौ पचहत्तर, क्योंकि मैं उम्मीद ये कर रहा था कि शायद तीस पॉइंट नीचे दिख रहा है वहाँ खुले तो दस आठ सौ पचास, दस आठ सौ पचास के आसपास आते ही ना, दस आठ सौ पच्चीस, दस आठ सौ पचास की रेंज में मिलेगा, ऐसा लपक लेना है बैंक Nifty को, तो मौका मिला खरीद लो।
हम्म ले लो। हम्म
हाँ ऐसा है, तो ये चीज़ है, तो वहाँ पे लेना है। तो अगर जितना गैप से नीचे खुले उतना कॉन्फिडेंस बढ़ाइए खरीदने का, जितना ऊपर खुले उतना थोड़ा सावधान रहेंगे। समझिए दस नौ सौ खुल गए तो थोड़ी देर इंतजार करेंगे, क्योंकि अटकने की जगह परफेक्ट है, मुझे पता है, वो दस नौ सौ, दस नौ सौ पच्चीस की रेंज है, ठीक है। इसलिए पहला टारगेट और दूसरा टारगेट वही है। तीसरा टारगेट है दस नौ सौ पचहत्तर का। देखिए दस नौ सौ पच्चीस के पार डिम्पी पाँच में टिक गए ना, तो दस नौ सौ पचहत्तर आज ही आ जाएगा आपका।
ओके, अच्छा,
हाँ हाँ, दस नौ सौ पचास पचहत्तर आज ही दिखा देगा, फिर इसमें कोई डाउट ही नहीं है। शॉर्ट करना है, जी हाँ, दस नौ सौ पचहत्तर ग्यारह हज़ार की रेंज में शॉर्ट करिए। जो एग्रेसिव ट्रेडर हैं स्ट्रिक्ट स्टॉप Loss लगाना जानते हैं, ग्यारह हज़ार पचास आपका स्टॉप Loss है, पचास पचहत्तर पॉइंट के लिए आप शॉर्ट कर सकते हैं। दस नौ सौ पच्चीस, दस नौ सौ मैक्सिमम ये मिल सकता है, इसके लिए आप बेच भी सकते हैं Nifty अगर चाहें तो। बैंक Nifty खरीदना है, लेकिन बैंक बैंक Nifty में थोड़ा सा मामला है ना, खरीदने का और बेचने का दोनों का क्रूशियल है।
लेवल्स पे मज़ा नहीं आ रहा। मेरे खरीदने का मन सत्ताईस एक सौ पचास, सत्ताईस दो सौ पचास की रेंज में, अब मुझे पता नहीं कि मिलेगा नहीं मिलेगा, लेकिन खरीदने का मन वहाँ पर है।
हम्म।
और तब सत्ताईस हज़ार एक सौ का स्टॉप Loss है, सत्ताईस चार सौ, सत्ताईस पाँच सौ है। बेचना है, लेकिन ये समझ नहीं आ रहा कि सत्ताईस पाँच सौ पे ही बेच देना चाहिए या फिर सत्ताईस छः सौ, सत्ताईस सात सौ की रेंज में बेचना चाहिए।
हाँ, यही मैं पूछ रहा था क्योंकि आपने ग्यारह हज़ार की लेवल की Nifty पे तो बात कर ली कि हम 925 के ऊपर होंगे तो नौ पचहत्तर भी जाएगा, फिर ग्यारह हज़ार भी आ सकता है, लेकिन अब तक सत्ताईस पाँच सौ के ऊपर के लेवल बैंक Nifty पे आप बात नहीं कर रहे इसमें।
हम्म हम्म ये बैंक, मैं बता रहा हूँ, बैंक Nifty मुझे थोड़ा कंफ्यूज कर रहा है, लेवल साफ नहीं दे रहा। तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि सत्ताईस पाँच सौ पे बेचना है, सत्ताईस छः सौ पे बेचना है, सत्ताईस, देखिए एक चीज़ तो क्लियर है, सत्ताईस सात सौ के आसपास तो बेचना है, ये तो साफ दिखता है, वहाँ तो रिस्क नहीं है। लेकिन क्या सत्ताईस पाँच सौ पे ही बेच देना चाहिए, ये पता नहीं चल रहा। तो मैं आज रुपए की ओपनिंग देखूंगा, अगर रुपए ने ओपनिंग ठीक ठाक दे दी तब तो हम सत्ताईस छः सौ, सत्ताईस सात सौ की रेंज में बेचेंगे।
ठीक है,
रुपए ने ओपनिंग खराब दी तो सत्ताईस पाँच सौ, सत्ताईस छः सौ की रेंज में ही बेच देंगे। तो बैंक Nifty पे मैं क्लियरली बता रहा हूँ कि मुझे न तो बाई लेवल पे बहुत कन्विक्शन है कि खरीदने के लिए वही लेवल आ जाएगा क्या, न सेल में कन्विक्शन है कि बेचने के लिए वही लेवल आ जाएगा क्या। तो ये मैं लाइव मार्केट में आपको कॉल दूंगा कि क्या है क्या नहीं।
ठीक है। <clears throat> नौ बज के आठ मिनट में वैसे भी हम एक बार डिस्कस तो करेंगे उस समय ओपनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन उसके बाद चलते बाजार में भी आपके सामने वो कॉल होगी। अब आते हैं सीधा सीधा सेक्टर्स पे पहले आज तो पहले सेक्टर्स एक बार बता दें, पॉजिटिव कौन से हैं आज?
हाँ, एफएमसीजी में बाय ऑन डिप्स है, क्लियर कट, इसमें कोई दिमाग लगाना नहीं है, ठीक है। मिड कैप प्राइवेट बैंक्स, ये एक और सेक्टर है जहाँ पर मैं पॉजिटिव हूँ, बुलिश हूँ, तो यहाँ पर खरीदारी करनी
ठीक है, अब आते हैं एफ आईज़ और एक बार एफ एंड ओ के आंकड़ों पे, फिर मैं आपके सामने stocks पे रखता हूँ। पहले जरा एफ आईज़ का आंकड़ा है तो बड़ा ही पॉजिटिव, बाजार अपने अच्छे खासे मूड में भी दिख रहा है, तो इसको कैसे देखिए, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट
है। बड़ा पहली बार ऐसा है ना, छः के छः आंकड़े पॉजिटिव दिख रहे हैं फंड्स के। एफआई और घरेलू फंड के कैश मार्केट में दोनों खरीदारी, एफ आई की इंडेक्स फ्यूचर इंडेक्स ऑप्शन में खरीदारी, स्टॉक फ्यूचर स्टॉक ऑप्शन में खरीदारी, सब जगह खरीदारी है। घरेलू फंड ने 400 करोड़ की खरीदारी की, अच्छी बात है। ग्यारह सौ तिरपन करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स, मतलब कल दमदार।
इंडेक्स फ्यूचर्स के लिए
अच्छा डिम्पी, उसमें क्या है, ऐसा नहीं कि खाली आपने शॉर्ट कवरिंग की है, फ्रेश इंडेक्स लेके गए हैं।
बाइंग, यस
कब लेके गए हैं? ब्रेग्जिट के दिन। अच्छा, ब्रेग्जिट को हमारे से ज़्यादा तो वो जानते हैं, है ना भाई, है तो वही सारे इंग्लैंड या अमेरिका वाले ही हैं।
जानते हैं, हाँ हाँ।
अगर वो खरीद के जा रहे हैं तो हमारा तो कॉन्फिडेंस बढ़ना चाहिए।
हाँ,
545 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर भी खरीदे कैश में खरीदने के साथ। कल के डेटा बहुत तगड़े हैं, मज़ेदार हैं एकदम। तो ये तो बहुत कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाले हैं।
इवेंट वाले दिन अगर ऐसे डेटा मिलते तो फिर कहना ही क्या, डर नहीं है।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, डर नहीं है, फ्रेश खरीदारी है। एक और आंकड़ा भी आपको मैं वायदा कारोबार में बताता हूँ, बड़ा इंटरेस्टिंग है।
तो फिर बताइए ना, वादा कारोबार का ही आंकड़ा आप सुनने के लिए बैठे हैं।
Nifty में पहली बार इस सीरीज में मुझे ढंग का ओपन इंटरेस्ट बनता हुआ बारह लाख शेयर कल जुड़े।
हम्म
नहीं तो Nifty में कहाँ ओपन है, मतलब तीन चार दिन से हम क्या कह रहे हैं यार, लाख दो लाख शेयर ऊपर नीचे होते, कुछ हो ही नहीं रहा, कुछ हो ही नहीं रहा।
नहीं तीन साढ़े तीन चार लाख कम पीछे एवरेज देख पा रहे थे। हाँ।
कल बारह लाख शेयर पहली बार, अच्छा प्रीमियम बत्तीस से बयालीस पॉइंट आ गई है, तो इसका मतलब बढ़िया तेजी की पोजीशन बनी है। ऊपर के लेवल पर लोग कूद कूद के खरीद रहे हैं, और लेना है और लेना है और लेना है।
और कल हम गैप के साथ ओपन हुए थे, उसके बावजूद ऐसा हुआ, ऐसा नहीं था कि नीचे से चले हम, नहीं छोड़ा, नहीं नहीं छोड़ा,
उसके बावजूद उसके बावजूद एक भी बार गैप छोड़ा नहीं, एक भी बार छोड़ा नहीं। मुझे तो अभी ऐसा पीछे मुड़ के देख रहा हूँ तो अच्छा लग रहा है कि चलो कल हमने बोला जहाँ खुला वहीं खरीद लीजिए, जबकि दस आठ सौ के ऊपर खुला था।
वहाँ खरीद लीजिए।
तो ये ये अच्छा रहा। तो ये खाली जो मैं कह रहा था कि न्यूट्रल क्यों दिखा लिखा है मैंने, वो पुट कॉल रेशियो की वजह से 1.51, एक ही दिन में पुट कॉल रेशियो 16 बेसिस पॉइंट बढ़ा है। डर नहीं है, ओवरबोट नहीं है, लेकिन इतना पुट कॉल रेशियो एक दिन में बढ़े, ठीक है, और 12 लाख शेयर जुड़े आपके Nifty के ओपन इंटरेस्ट, तो फिर आपको एक ऊपर ओपनिंग चाहिए, नीचे नहीं चाहिए। क्योंकि अगर नीचे ओपनिंग होगी तो फिर जो ट्रेडर्स जिन्होंने कल ही तेजी की पोजीशन बनाई, चाहे वो बीटीएसटी समझ लें या कोई और, वो थोड़े तनाव में रहेंगे। इसलिए मैं चाहता हूँ कि ओपनिंग तो ये लोग और अपना कॉन्फिडेंस बढ़ा पाए, इसलिए मैंने न्यूट्रल रखा है। नहीं तो अदरवाइज ऐसा नहीं कि कहीं ओवरबॉट है पुट कॉल रेशियो जिससे आपको डरना चाहिए। दस आठ सौ आपके लिए टूटेगा नहीं। और सबसे बड़ी बात, आज जैसे आप दस नौ सौ पार करेंगे ना, तो दस आठ सौ के कॉल ऑप्शन में बाईस लाख शेयर खुले हुए हैं ओपन इंटरेस्ट में, इन्हें शॉर्ट काटना है, ये शॉर्ट कवरिंग का सहारा देंगे, लेकिन ये आएगी, हाँ, लेकिन ये आ, आ, नहीं, अभी नहीं आएगी, दस नौ सौ दस नौ सौ पच्चीस पार होने के बाद ही आएगी।
हम्म हाँ, कल दिन भर तो वेट करते रहे बेचारे। हम्म
मज़ा तो शॉर्ट कवरिंग का है ना, आपको डिम्पी में लिख के दे देता हूँ आपको, दस नौ सौ पच्चीस स्पॉट लेवल नोट कर लीजिए, दस नौ सौ पच्चीस के ऊपर स्पॉट लेवल पाँच मिनट टिकाना, आपको आतिशबाजी नजर आएगी, फायरवर्क्स दिखेंगे। ये क्या हो रहा है मार्केट में, देख लेना। शॉर्ट कवरिंग उसको बोलते हैं जो दस नौ सौ पच्चीस के ऊपर दिखेगी। तो दस नौ सौ पच्चीस के लिए आप दुआ कीजिए, हालांकि थोड़े दूर हैं, कितने पचास एक पॉइंट, चालीस पॉइंट दूर हैं, चालीस पॉइंट दूर हैं, और अगर बीस पच्चीस पॉइंट नीचे खुलते हैं तो फिर साठ सत्तर पॉइंट बढ़ना थोड़ा मुश्किल होगा, बट अगर दस नौ सौ पच्चीस स्पॉट लेवल के ऊपर टिके ना तो मज़ा ही आ जाएगा।
चालीस पॉइंट दूर
तो ये आपके लिए Nifty का लेवल, क्योंकि उसके बाद तीस लाख शेयर कॉल्स में है दस नौ सौ पे, वो भी सोचना शुरू करेंगे कि हमें कब शॉर्ट अभी काटना है या ग्यारह के बाद काटना है, काटना तो पड़ेगा, ऐसा है।
काटना तो पड़ेगा उनको।
तो इसलिए तो ये एक बढ़िया चीज़ है कल Nifty के लिहाज से।
बैंक Nifty के लिहाज से कैसे ऑप्शंस देखें
बैंक Nifty के लिहाज से देखिए सत्ताईस हज़ार पाँच सौ क्यों अहम है? सत्ताईस हज़ार पाँच सौ के कॉल्स में सात लाख शेयर खुले हैं, जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट, हालांकि बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन एक चीज़ जो दिन पे दिक्कत वाली बैंक Nifty में दिख रही है, सत्ताईस पाँच सौ पे सात लाख, सत्ताईस छः सौ पे छः, सत्ताईस सात सौ पे छः, सत्ताईस आठ सौ पे छः लाख, हर एक सौ सौ पॉइंट पे बहुत कॉल राइटिंग हुई पड़ी है।
तो ये तो बारूद का काम भी कर सकते हैं ना, अगर कवरिंग हुई तो ज़बरदस्त।
हंड्रेड परसेंट ये यही यही फ़र्क है, यही फ़र्क, मतलब आप glass half full half empty, आप कैसे देखते हो? ये बारूद भी बन सकता है और बारूद पे ठंडा पानी भी डाल सकता है, राइट।
हाँ बिल्कुल है।
इतने शॉर्ट्स हैं, चिंगारी चाहिए शॉर्ट कवरिंग के लिए। तो क्या Nifty दस नौ सौ पच्चीस के पार निकलकर बैंक Nifty को शॉर्ट कवरिंग के लिए प्रेशर डालेगा?
या बैंक Nifty कहेगा नहीं सत्ताईस पाँच सौ, सत्ताईस पाँच सौ से सत्ताईस आठ सौ आपसे पार नहीं हो पाएगा, हम ऊपर जाएंगे नहीं, आप जोर लगा लो, कल लगा लिया कोई बात नहीं, कल आप डेढ़ परसेंट बढ़े, हम आधा परसेंट ही बढ़े, आज करके देख लो, ठीक है। तो वो नीचे वो दस नौ सौ पच्चीस पार भी ना करना दे, तो बैंक Nifty मेक और ब्रेक, अब दोनों में से कौन किसको ऊपर या नीचे खींचता है ये देखने वाली बात है, लेकिन दोनों चीज़ें हो सकती है। मज़ा क्या है? मज़ा है कि अरे समझिए चलिए सत्ताईस पाँच सौ आपसे पार नहीं हो रहा है, तब भी कमजोरी कितनी है, सत्ताईस हज़ार सत्ताईस हज़ार दो सौ तो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, तो आप उससे नीचे तो वैसे भी नहीं जाएंगे। तो रेंज डिफाइंड है सत्ताईस एक सौ पचास, सत्ताईस पाँच सौ, सत्ताईस पाँच सौ के ऊपर टिकने देते हैं, फिर देखते हैं क्या कुछ होता है बैंक Nifty में।
ठीक है, ये Nifty बैंक Nifty का पूरा एनालिसिस आपके सामने रखा, सेक्टर्स आपने देख ही लिए, अब सीधा सीधा stocks पर रहते हैं।
अच्छा, एक चीज़ और बैंक Nifty में कहना रह गया, वो ये कि कल पहली बार ऐसा हुआ है कि बैंक Nifty में ओपन इंटरेस्ट बढ़ा भी है और प्रीमियम 108 से 118 बढ़कर आई है। तो पहला संकेत, भले कल आप बहुत ज़्यादा नहीं बढ़े बैंक Nifty पर, एक सौ बावन पॉइंट आप बढ़े बैंक Nifty पर, एक सौ उनचास पॉइंट Nifty पे, ऐसा होना नहीं चाहिए। आमतौर पर Nifty के मुकाबले में तीन गुना बैंक Nifty बढ़े तब तो मतलब है वन इस टू वन का रेशियो हो गया।
तीन गुना होता है, यस।
तो ऐसे में मेक और ब्रेक बैंक Nifty सत्ताईस पाँच सौ टिकने दे, टिका ना फिर मजा आएगा।
ठीक है, वैसे सौ ही पॉइंट दूर है स्पॉट के हिसाब से, सत्ताईस चार सौ पे हमारी क्लोजिंग मिली हुई है, हमको सिर्फ सौ पॉइंट चाहिए।
हाँ, अगर आज सत्ताईस पाँच सौ जो दस नौ सौ पच्चीस के ऊपर की आतिशबाजी है वो सत्ताईस पाँच सौ के ऊपर की आतिशबाजी आपको बैंक Nifty में भी दिख सकती है।
ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इस बीच सारे के सारे आंकड़े हमने इंडेक्स से जुड़े हुए किए, सेक्टर्स की बात रखी। जल्दी से आज का stocks भी देख लेते हैं। आज का स्टॉक ऑफ द डे वो कौन सा है आज का शेयर सर?
टीसीएस का रिजल्ट याद है?
बिल्कुल
एनालिसिस किया था रिजल्ट के बाद ढाई परसेंट गिरना चाहिए, उस दिन एग्जैक्टली ढाई परसेंट गिरा।
खराब हुआ,
तब एक बात की थी हमने टीसीएस के रिजल्ट के दिन कि टीसीएस की रिजल्ट के दम पर मैं एक नतीजा प्रेडिक्ट कर सकता हूँ और वही आज का स्टॉक ऑफ द डे है, केपीआईटी।
इन्फोसिस
क्योंकि टीसीएस से अगर सबसे ज़्यादा मिलता जुलता बिजनेस मॉडल, अच्छा ये लॉजिक है एकदम, मैं ईमानदारी से बताऊँ, कोई हमें अंदाजा नहीं कि रिजल्ट क्या आ सकता है कैसा आ सकता है, आपको सिर्फ कंपनी को समझना होता है। टीसीएस से मिलते जुलते बिजनेस मॉडल वाली कंपनी केपीआईटी टेक है, छोटी कंपनियों में, तो उसी से हमने अंदाज़ा लगाया था। हालांकि मैं ये भी कह रहा हूँ कि जब हमने शॉर्ट कॉल दी थी उसके बाद स्टॉक बढ़ा भी, खैर तो सारे आईटी स्टॉक बढ़े करे, वो अपनी जगह है, मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ से नीचे है, स्टॉक तो ऊपर ही है। और केपीआईटी टेक तो वैसे भी ऐसा स्टॉक है, आ, इसको फ़र्क भी नहीं पड़ता बहुत सारी चीज़ों से, कि फंडामेंटल से, कि रिजल्ट से, कि किसी और चीज़ों से। लेकिन रिजल्ट्स का जो एनालिसिस एक्चुअल होना चाहिए, हम प्राइस का एनालिसिस नहीं कर सकते, हम रिजल्ट का एनालिसिस कर सकते हैं, कंपनी का विश्लेषण कर सकते हैं, भाव का नहीं कर सकते।
भाव को नहीं हो सकता।
करेक्ट। तो उस दिन ये साफ कहा था कि इसके रिजल्ट खराब आने, अब रिजल्ट खराब आने में अब चार दिन पहले और रिजल्ट के एक दिन पहले कब शॉर्ट करना चाहिए या कब हो सकता है वो अपनी जगह है। रिजल्ट्स जो आज आए हैं, आई मीन कल बाजार बंद होने के बाद, मतलब ये ख़राब नहीं है रिजल्ट, बेहद घटिया है।
हम्म। <laughs>
मतलब कोई कंपनी ऐसी कैसी परफॉर्मेंस दे सकती है, आ, मतलब ऑपरेटिंग लेवल पर Profit थोड़ा सा बढ़कर बढ़, मार्जिन्स मतलब ऑपरेटिंग लेवल पर Profit घट कर आया है बानवे करोड़ से पैंसठ करोड़, मार्जिन्स सवा पंद्रह करोड़ से सवा पंद्रह परसेंट से साढ़े ग्यारह परसेंट, मतलब आय बढ़ रही है, आय घट रही है, मुनाफा घट रहा है।
मुनाफा भी घटा है।
आप जिस फ्रंट पर देखना चाहें केपीआईटी के रिजल्ट बहुत ख़राब है। आज का एक्सीडेंट हो जाए बड़ी बात नहीं, अगर आज का एक्सीडेंट नहीं होता है ये तो फिर मैं ये कहूँगा कि स्टॉक परफेक्टली मैनेज है, हमारे बस की बात नहीं है इस स्टॉक को एनालिसिस करना, <laughs> सिर्फ रिजल्ट एनालिसिस कर सकते हैं, स्टॉक एनालिसिस नहीं कर पाएंगे। बट अगर रिजल्ट के हिसाब से फंडामेंटली अगर इसको होना है तो इसकी आज बड़ी अच्छी वाली धुलाई होनी है। और मैंने शर्माते हुए एक सौ पचानवे तक के लेवल दिए है, <laughs> इसके नीचे के दिए नहीं है। बाकी ये एक सौ पचानवे भी डिजर्व नहीं करता, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि मैं जितने एग्रेसिव टारगेट दे रहा हूँ उतना ही स्टॉक गिरने से मना करेगा, <laughs> मैं ये भी अच्छे से जानता हूँ। ये अड़ियल स्टॉक है, हाँ तासीर ऐसी बिल्कुल।
कुछ शेयरों की तासीर ही ऐसी है।
तो ठीक है, ये हमारा फंडामेंटल एनालिसिस है, प्राइस एनालिसिस जो हो भगवान भरोसे। दो सौ तेरह, दो सौ चौदह का स्टॉप Loss लगा लीजिएगा फ्यूचर का, दो सौ पाँच, एक सौ बारह, दो सौ दो, एक सौ पचानवे, ये तीन लेवल, चौथा नहीं दूंगा।
ठीक है, तीनों लेवल में कुछ भी मिल जाए तब भी Profit आएगा, लेकिन हाँ स्टॉप Loss रख लीजिएगा दो सौ चौदह का। सेल है केपीआईटी टेक्नोलॉजी। पूरी रिसर्च टीम भी मेरे साथ जुड़ चुकी है। दीपाली से जानते हैं आज के खबर वाले शेयर। रजत आपको रिजल्ट के बारे में बताएंगे, कुछ नंबर सो आ जाने हैं, आ चुके हैं, और दिवांशी ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स के बारे में। तो पहले दीपाली आप ही बताएं खबरों वाले शेयर्स।
शुक्रिया डिम्पी। जो पहला स्टॉक है खबरों में वो है डॉक्टर रेड्डीज का। आपको याद होगा करीब दो हफ्ते पहले स्टेटमेंट जारी हुए थे डॉक्टर रेड्डीज की ओर से, जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने अपनी श्रीकाकुलम यूनिट टू का री इंस्पेक्शन करवाया है यूएसएफडीए से और रिजल्ट्स अवेटेड हैं। और जो रिजल्ट्स आए हैं वो कंपनी के फेवर में नहीं आए हैं, क्योंकि यूएसएफडीए ने डॉक्टर रेड्डीज की श्रीकाकुलम प्लांट वन को चार आपत्तियां जारी कर दी हैं। तो नेगेटिव न्यूज फ्लो है डॉक्टर रेड्डीज के लिए। इसके अलावा जेट एयरवेज लगातार दो दिन से चढ़ रहा है एफ एंड बैन में होने के बावजूद भी, लेकिन कंपनी की आज बोर्ड मीट है और एक्सपेक्टेशंस हैं कि लेंडर्स के साथ जो ये बैठक आज होने वाली है बोर्ड की, उसमें कुछ रीस्ट्रक्चरिंग पर डिसीजन आ सकता है। कल इस तरह की खबरें आ भी रही थी कि लेंडर्स वापस से जो कर्ज है उसको रीस्ट्रक्चर करने के लिए तैयार हो गए हैं। तो ये जो बोर्ड मीट होगी जेट एयरवेज की, वो आज काफी इंपॉर्टेंट होगी। दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड ये आज फोकस में रहेगा। राकेश झुनझुनवाला ने कंपनी में अपनी हिस्सेदारी घटाई है और करीब पौने एक परसेंट हिस्सा घटाकर अब जो रिमेनिंग स्टेक है वो ढाई परसेंट के आसपास रह गया है। तो दीवान हाउसिंग फाइनेंस फोकस में होगा। इंडोगो रेमेडीज, यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग खबर है। मुंबई बेस्ड ये कंपनी है और 60 परसेंट रेवेन्यूज इनके घरेलू कारोबार से आते हैं और 40 परसेंट रेवेन्यू विदेशी कारोबार से। कंपनी अपनी बिजनेस स्ट्रैटेजी को चेंज कर रही है, जो अपना घरेलू बिजनेस है उसको बेचने की बातचीत कर रही है। जाइडस, ल्यूपिन, टीपीजी, ये तीन कंपनियां हैं जिससे बातचीत चल रही है और कंपनी करीब 600 करोड़ में अपना डोमेस्टिक बिजनेस बेच सकती है। कंपनी का फोकस है विदेशी बिजनेस पर, क्योंकि विदेशी कारोबार में जो मार्जिन होते हैं वो ज्यादा हाई होते हैं। तो ये स्ट्रैटेजी चेंज कर रही है, तो फोकस में रहेगा आज इंडोको रेमेडीज। साथ ही माइंडट्री, दरअसल जब से वीजी सिद्धार्था ने अपने स्टेक सेल की मंशा जाहिर की है, तब से अब थोड़ा सा कंफ्यूजन बना हुआ है। जो प्रमोटर्स है, एग्जिस्टिंग प्रमोटर्स है, वो ये सोच रहे हैं कि जो विजय सिद्धार्था अपना अठारह उन्नीस परसेंट का स्टेक बेच रहे हैं वो किस कंपनी को दिया जाए, क्योंकि तीन प्लेयर्स हैं जिन्होंने अपनी इच्छा जाहिर की है। बैरिंग एशिया है, केकेआर है। बैरिंग एशिया ने लगभग नौ सौ रुपये प्रति शेयर का भाव का, का ऑफर दिया है। के के आर ने आठ सौ पचासी, आठ सौ पचहत्तर के आसपास का दिया है। तो प्रमोटर्स अब डिलेमा में है और वो कंफ्यूजन में है, लेकिन विद इन अ मंथ ये डिसीजन लिया जाना है कि जो बड़ा investor आएगा माइंडट्री में विजय सिद्धार्था के स्टेक सेल के बाद वो कौन सा होगा, तो माइंडट्री फोकस में रहेगा। कुछ फंड एक्शन भी हुआ है। एशियन ग्रैनिटो, यहाँ पर फंड एक्शन हुआ है। जीएमओ इमर्जिंग फंड ने लगभग सवा तीन लाख शेयर बेचे हैं और एक सौ तीस रुपये प्रति शेयर के दाम पर हिस्सेदारी बेची है और एक परसेंट हिस्सेदारी है। प्रमोटर एक्शन फटाफट से बता दें, जयश्री टी में प्रमोटर्स ने एक लाख शेयर बेचे हैं जनवरी टेन से इलेवन के बीच में। रिको ऑटो के प्रमोटर्स ने बयालीस हजार शेयर खरीदे हैं ग्यारह से चौदह जनवरी के बीच में। नाथ बायोजीन्स के प्रमोटर्स ने अठारह हजार शेयर बेचे हैं दिसंबर इकतीस से जनवरी टेन के बीच में। और सेटन क्रेडिट केयर, यहाँ पर प्रमोटर्स ने छियासठ हजार शेयर खरीदे हैं दस से चौदह दिसंबर के बीच में।
ठीक है, ये फंड एक्शन के साथ साथ कुछ खबरें भी हैं। रजत से जानते पहले आज आने वाले नतीजे, फिर जो नतीजे आ गए उसका भी आपको विवरण करेंगे। रजत बताएं।
जी बिल्कुल, माइंडट्री और डीसीबी बैंक एफएनओ में बहुत क्लोजली ट्रैक होंगे क्योंकि आज दोनों ही कंपनियां नतीजे जारी करने वाली है। इसके अलावा जो अन्य नतीजे रहेंगे कैश सेगमेंट में वो फिलिप्स कार्बन मेन है और दूसरा है मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल। इन कंपनियों पे आज नतीजे जारी होंगे और ये हम क्लोजली ट्रैक कर रहे हैं। लेकिन जो नतीजे आ गए हैं उसमें हमारी ग्रुप समूह की कंपनी जी एंटरटेनमेंट दमदार नतीजे दिए हैं। पचास परसेंट मुनाफे में इजाफा देखने को मिला, पाँच सौ बासठ करोड़ की मुनाफा कंपनी ने पोस्ट किया और आय भी उन्नीस फीसदी से बढ़ी है। बेहतर बात यह है चाहे आप विज्ञापन आय ले लें या फिर सब्सक्रिप्शन रेवेन्यू, सभी में ही इजाफा देखने को मिला है। विज्ञापन आय इक्कीस पॉइंट सात परसेंट बढ़ी है और जो सब्सक्रिप्शन रेवेन्यू है, कुल सब्सक्रिप्शन रेवेन्यू, उसमें तेईस फीसदी का उछाल देखने को मिला है। घरेलू सब्सक्रिप्शन रेवेन्यू अट्ठाईस पॉइंट छः परसेंट बढ़े हैं। एबिटा दमदार है, सत्ताईस परसेंट से बढ़कर सात सौ चौवन करोड़। तो हर पैरामीटर पे नतीजे जो हैं वो अच्छे नजर आ रहे हैं जी एंटरटेनमेंट के। इसके अलावा एमसीएक्स मुनाफे की फिगर आपको बढ़ी हुई दिखाई देगी, उन्नीस करोड़ से बढ़कर बयालीस करोड़, लेकिन यहाँ पर अदर इनकम कंपोनेंट बहुत एग्रेसिव तरीके से बढ़ा है, उसके कारण मुनाफे में इजाफा देखने को मिल रहा है। आय सिक्सटी थ्री करोड़ से बढ़कर सेवेंटी सेवन करोड़ पहुंची है, लेकिन एक बेहतर बात यह है कि इनके जो एवरेज डेली टर्नओवर है उसमें इकतीस फीसदी का जंप देखने को मिला है। छब्बीस हज़ार छह सौ चौदह करोड़ का आंकड़ा कंपनी ने पोस्ट किया है, जो कि बाईस तिमाही में सबसे बेहतर डेली टर्नओवर आंकड़ा समझा जा रहा है। स्पेशलिटी रेस्टोरेंट आज सबसे ज्यादा ट्रैक जो होगी कंपनी कैश सेगमेंट वो है ये, क्योंकि इनके मुनाफे में 67 लाख का आंकड़ा था वो बढ़कर हो गया है 8.5 करोड़, साढ़े आठ करोड़ का मुनाफा कंपनी ने रजिस्टर किया है। बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स हैं। आय फ्रंट पे 79 करोड़ से बढ़कर 98.4 करोड़ आय रही है और एबिटा पाँच करोड़ से बढ़कर सीधा पहुंच गया बारह करोड़। मार्जिन तो बढ़ने ही थे, साढ़े छह परसेंट से बढ़कर पहुंच गया साढ़े बारह, साढ़े छह परसेंट से बढ़कर पहुंच गया साढ़े बारह परसेंट। तो हर पैरामीटर पे स्पेशलिटी रेस्टोरेंट के नतीजे बेहतर हैं। जय भारत मारुति ने निराश किया है इस बार, मुनाफा चौदह करोड़ से घटा है, ग्यारह करोड़ का मुनाफा कंपनी ने पोस्ट किया है और इनकी आय जो है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है, लेकिन एबिटा और साथ साथ एबिटा मार्जिन की तरफ से कोई ज़्यादा रिलीफ मिली नहीं है।
एबिटा मार्जिन इन्होंने 8.5 परसेंट लगभग लगभग स्टेबल एबिटा मार्जिन रिपोर्ट किए हैं, लेकिन इनका मुनाफे में गिरावट देखने को मिली है, जिसका असर देखने को मिल सकता है। और टिन प्लेट यहाँ पर भी पॉजिटिव साइड पे ही आप रिजल्ट समझें, कोई ज़्यादा एग्रेसिव रिजल्ट्स नहीं है, लेकिन मुनाफे के फिगर तेरह करोड़ से बढ़कर 15.5 करोड़ पहुंची है और आय भी 547 करोड़ से बढ़कर 630 करोड़ टिन प्लेट ने रिपोर्ट करी है।
ठीक है, ये कुछ अर्निंग्स पे और सबसे इंपॉर्टेंट थी जी एंटरटेनमेंट की कल अर्निंग्स, काफ़ी सारी रिपोर्ट भी आई है, लेकिन ठीक उससे पहले तीसरी तिमाही में विज्ञापन आय और सब्सक्रिप्शन आय दोनों में जोरदार बढ़ोतरी देखने को मिली है जी एंटरटेनमेंट पे। नतीजों पर कंपनी के MD and CEO Punit Goenka से खास बातचीत की है स्वाति खंडेलवाल ने। आइए सुनते पहले इसको।
तीसरी तिमाही के जी एंटरटेनमेंट के नतीजे आ गए हैं और नतीजे एक्चुअली काफ़ी रोबस्ट है, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी गई है। अगर मैं विज्ञापन इनकम और सब्सक्रिप्शन इनकम की बात करूं, काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिली और कंपनी पे ज़्यादा बात करने के लिए हमारे साथ MD and CEO of Zee Entertainment mister Punit Goenka join करें। Mister Goenka, thank you very much हमारे साथ बात करने के लिए एंड कंग्रेचुलेशंस, आपके नंबर्स ने डेफिनेटली बीट किया है जो मार्केट एक्सपेक्टेशंस थे। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी क्या हाईलाइट्स थे, ग्रोथ ड्राइवर्स क्या थे, क्या सरप्राइजेस थे इस बार?
एक्चुअली एक सरप्राइज नहीं था, बहुत सारे सरप्राइजेस थे हमारे लिए। ऑन डोमेस्टिक साइड हमारे लिए uh, हिंदी जॉनर में ग्रोथ मिली हमें, हमें बंगाल में ग्रोथ मिली, हमें तमिलनाडु में ग्रोथ मिली और हमें कर्नाटका में स्टेलर ग्रोथ मिली, apart from other general growth. इसके अलावा ZEE5 की मोनेटाइजेशन तीसरी तिमाही में बहुत अच्छी तरह से होने शुरू हुई है एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू में। और इंटरनेशनल मार्केट जो कि स्टैग्नेटेड थी बहुत टाइम से, एडवर्टाइजिंग में हमने 40% ग्रोथ देखा है इस क्वार्टर के अंदर।
40% इन दिस क्वार्टर लोन, तो ये तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और सबका सवाल अब यही होता है कि आप ये मेंटेन कर पाएंगे कि नहीं।
जी। देखिए, पिछले मेरा एंडेवर तो यही रहता है कि, या कोशिश यही रहती है कि जो भी इंडस्ट्री की ग्रोथ हो मैं उसको बीट करूं।
जी हाँ,
और आज तक मेरी टीम ने इस बात को करेक्ट किया है और, और प्रूव किया है। सो हम चाहते हैं कि आगे वाले क्वार्टर्स में भी ऐसा ही रहे।
बट ये Q3 की जो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस है इतनी स्ट्रॉन्ग रोबस्ट है, तो हमें क्या इंडिकेशन लेने चाहिए Q4 के लिए? I mean, are we going to maintain this kind of growth momentum और यू थिंक कि ये एक स्पेसिफिक uh, आपने सरप्राइजेस जो देखे वो थे, बट आपको श्योर नहीं है कि ये कंटिन्यू होगा, so that we have a realistic picture.
Growth continue होगी।
जी,
इंडस्ट्री uh, की एक्सपेक्टेशन है लो टू मिड टीन्स की, हम डेफिनेटली उससे ज़्यादा ग्रोथ देंगे फोर्थ क्वार्टर में भी, क्योंकि जो मार्केट शेयर गेन्स की बात मैं कर रहा था वो पूरी तरह से मोनेटाइज नहीं हुए हैं अभी तक।
ओके, so there is still more scope.
There is still more scope कि हम उसको और मोनेटाइज कर पाएँ।
Okay, आप बात कर रहे थे एडवर्टीजमेंट रेवेन्यू एंड काफ़ी अच्छा बढ़ा। uh, uh, अभी फोर्टी परसेंट जो ग्रोथ किया है, इसके बाद स्ट्रॉन्ग डबल डिजिट तो रहेगी, अपवर्ड्स ऑफ थर्टी हम मान सकते हैं।
इंटरनेशनल Markets थोड़े से वॉलेटाइल ज़्यादा होते हैं, but definitely we'll continue growth. It depends on which markets perform better for us.
Okay, fair enough. Subscription revenue पर भी आपने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया, उस पर क्या आउटलुक है?
सब्सक्रिप्शन रेवेन्यू पे uh, हमारा आउटलुक है कि डेफिनेटली इस साल तो हम लो टू मिड टीन्स में डिलीवर करेंगे। uh, थोड़ा सा डिसरप्शन इस मार्केट में होने वाला है with T R A tariff order जो इम्प्लीमेंट होगा एक फरवरी से, तो uh, कुछ समय थोड़ा सा डिसरप्शन होगा मार्केट के अंदर। बट जैसा कि हमने डैश के टाइम पे भी देखा था कि जब तक सिग्नल स्विच ऑफ नहीं होता है, कंज्यूमर अपनी चॉइस एक्सरसाइज नहीं करते हैं। तो एक फरवरी को जब ये सिग्नल्स बंद होंगे
तो थोड़ा आप डिसरप्शन देख रहे हैं,
थोड़ा शॉर्ट टर्म डिसरप्शन होगा, बट फिर भी फुल ईयर में हम ये नंबर डिलीवर कर सकते हैं।
ये एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू था। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि इसमें विज्ञापन और आय सबसे इंपॉर्टेंट रही है और विज्ञापन का सब्सक्रिप्शन भी, इसी पे काफ़ी सारी रिपोर्ट्स भी आई हैं। तो दिवांशी से जल्दी से समझ लेते हैं, पहले जी एंटरटेनमेंट पे रिपोर्ट्स क्या कहती हैं। पहले दिवांशी सिर्फ जी एंटरटेनमेंट के बारे में बताएं।
बिल्कुल, जिस तरह से नतीजे आए हैं शानदार रहे हैं और यही नहीं, जिस तरह से यहाँ पे मैनेजमेंट का कॉन्फिडेंस है, गाइडेंस है, वो यहाँ पे मेंटेन होता हुआ दिखा है। तो जितने भी ब्रोकरेज हाउसेस हैं काफ़ी खुश हैं और यहाँ पे दो ब्रोकरेज हाउसेस हैं जिन्होंने अपने टारगेट्स बढ़ाए भी हैं। सबसे पहले तो मैक्वारी, उन्होंने अपने टारगेट्स बढ़ाए हैं और इसके अलावा एचएसबीसी ने अपने जो लक्ष्य वो बढ़ा दिए हैं और सीएलएसए सबसे ज़्यादा टारगेट्स यहाँ पे सुझा रहे हैं, सिक्स हंड्रेड एंड सेवेंटी तक के लक्ष्य वो सुझा रहे हैं और ये मान के चल रहे हैं कि ओ टी टी बिजनेस को एक पुश मिला था, उसके बावजूद जो ट्रेडिशनल टीवी है और जिस तरह से विज्ञापन आय बढ़ी है वो काफ़ी पॉजिटिव है। अब जितना भी फोकस है वो इसी बात पे कि स्ट्रेटेजिक पार्टनर कौन लाते हैं, इसी पे अब सबसे ज़्यादा फोकस किया जाएगा। ये माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी पॉजिटिव है। लेकिन इसके अलावा लाइफ इंश्योरेंस कारोबार पर भी एक रिपोर्ट आई है मैक्वारी की, जहां पे उनकी जो टॉप पिक है वो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल है। वहीं पे उनको एसबीआई लाइफ काफ़ी महंगे लग रहे हैं वैल्यूएशन वाइज और यहाँ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं लग रही है। और एक अपग्रेड है सन फार्मा का, जेफरीज ने अपग्रेड किया है, अपोलो हॉस्पिटल का एचएसबीसी ने यहाँ पे अपग्रेड किया और लक्ष्य भी यहाँ पे सोलह सौ तक का बढ़ाया है अपोलो हॉस्पिटल पर, तो इस पे फोकस करना चाहिए।
ठीक है, शुक्रिया आपका ये सारी की सारी ब्रोकिंग हाउसेस रिपोर्ट देने के लिए। पर एमसीएक्स की भी, भी कोई रिपोर्ट आई है क्या, ये भी जरा है तो बताइए।
हाँ, एमसीएक्स पे भी जिस तरह से उन, उनका यही मानना है कि जिस तरह से नतीजे वो काफ़ी पॉजिटिव हैं।
हाँ।
मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट है और एट हंड्रेड एंड सेवेंटी तक के लक्ष्य सुझा रहे हैं और ये मान के चल रहे हैं कि जो आय है वो अनुमान के मुताबिक है, लेकिन जो इन्वेस्टमेंट इनकम है वो काफ़ी बढ़ी है यहाँ से।
ठीक है, ठीक है, शुक्रिया। एमसीएक्स पे भी रिपोर्ट थी और यहाँ पे आठ सौ सत्तर रुपये तक के टारगेट है, इंपॉर्टेंट है सात सौ तिरसठ और आज अच्छा खासा मूव है।
भारत फॉर्ज पे भी आप फोकस कर लीजिएगा क्योंकि दोनों ब्रोकिंग हाउसेस ने अपने लक्ष्य भी घटा दिए और यहाँ से ट्रक सेगमेंट का जो वैल्यूएशन और ट्रक सेगमेंट में जिस तरह से कारोबार हो रहा है वो काफ़ी कंसर्न्स यहाँ पे जता रहे हैं।
ओके, चलिए, तो ये हैं वो तमाम रिपोर्ट्स। इसके अलावा भी कुछ और रिपोर्ट्स हैं जिन पर हम थोड़ी देर में फोकस करने वाले हैं, लेकिन हमारे एक्सपर्ट्स हमारे साथ हैं स्टूडियो में। शुभम अग्रवाल साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सर गुड मॉर्निंग। राकेश जी और कुणाल जी और विकास जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं स्टूडियो के बाहर से। आप सबका स्वागत है, नमस्कार। तो चलिए शुभम जी शुरुआत कीजिए, शुभ शुरुआत। आज तो दो कॉल और दोनों ही बाय होंगे आपके।
एग्जैक्टली।
बिल्कुल बता दीजिए, इसलिए आपको देख के लग गया था सर।
बताइए क्या क्या खरीदेंगे?
Good morning Anil ji, good morning Dimpy.
morning.
दो कॉल है, पहला खरीदारी की राय है एल एन टी पर
Morning sir.
हम्म
और लार्सन एंड टुब्रो को अगर देखें तो इसका जो मीडियम टर्म ट्रेंड है वो काफ़ी पॉजिटिव रहा है, बट हमने देखा कि शॉर्ट टर्म में एक पुल बैक देखने को मिला, बट ओवरऑल सेक्टर का व्यू भी यहाँ पे मुझे लगता है कि ये साल के लिए पॉजिटिव रहेगा। तो एल एन टी में अगर शॉर्ट टर्म डेवलपमेंट देखें तो एक ट्विजर बॉटम का फॉर्मेशन हुआ और एक इनसाइड बार, ये दोनों ही फॉर्मेशन कल के डेवलपमेंट में पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं, तो मुझे लगता है कि यहाँ से एक ट्रेड लेना चाहिए। 1400 के टारगेट के लिए खरीदने की सलाह है और 1315 का स्टॉप लॉस रखें। दूसरा कॉल एच सी एल टेक पर है। एच सी एल टेक को अगर हम देखें तो मल्टीपल सपोर्ट 920 के आसपास में है और काफ़ी समय से ये सपोर्ट को होल्ड कर रहा है और एक रिवर्सल भी हमें देखने को वहाँ पे मिला है और ऑप्शंस के डेटा के हिसाब से भी वहाँ पे हैवी पुट राइटिंग है, तो मुझे लगता है कि यहाँ से आईटी का जिस तरह से हमने कल देखा कि परफॉर्मेंस है, मुझे लगता है एच सी एल टेक एक आउट परफॉर्मर यहाँ पे बन सकता है। तो एच सी एल टेक भी खरीदने की सलाह है, नौ सौ पंचानवे के टारगेट के लिए स्टॉप लॉस होगा 920 का।
ठीक है, एस एल टेक और L N T. L N T में जैसे देखते हुए मेरे को सिद्धार्थ सडानी याद आते हैं, जब उन्होंने कहा था कि उन्नीस सौ रुपये तक का टारगेट आपको इस साल के अंदर मिल जाएगा।
हम्म
बड़ा टारगेट देके गए थे वो इन्वेस्टमेंट के लिए।
bold and beautiful target.
हम्म। शुभम ने आज एल एन टी को चुना है। ठीक है, अब जरा विकास जी से भी पता कर लेते हैं उनकी इन्वेस्टमेंट की वाली कॉल कौन सी है। विकास जी गुड मॉर्निंग, आपकी तरफ से आज के trade sir.
Good morning Dimpy, good morning Anil ji.
Morning sir.
Morning sir.
देखिए, कल की शानदार तेजी के बाद मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि बाजार में आज भी एक अच्छी तेजी रहनी चाहिए और मुझे लगता है in the run up to the budget यहाँ से एक अच्छी तेजी भारतीय बाजारों में होनी चाहिए, बिकॉज इंटरनेशनल क्यूज भी स्टेबल हो गए हैं। कल अमेरिकन बाजार में भी एक अच्छी तेजी थी और चाइना ने भी स्टिमुलस अनाउंस करने के कुछ इंडिकेशंस दिए हैं, तो उसके वजह से मुझे लगता है बाजार में एक अच्छी तेजी कायम रहनी चाहिए। मैंने पांच stocks आज खरीदारी की लिस्ट में है। जो सबसे पहला स्टॉक है वो आपकी पेरेंट कंपनी है जी एंटरटेनमेंट। बहुत ही शानदार नतीजे पेश किए हैं कल बाजार बंद होने के बाद, खास करके जो सब्सक्रिप्शन और एडवर्टीजमेंट रेवेन्यू में बहुत अच्छा जंप देखने को मिला। और इसके लिए मैं अनिल जी आपको, डिम्पी को, दीपाली, स्वाति, मृत्युंजय और आपकी पूरी टीम और हाँ कुणाल और राकेश, इन दोनों को भी बधाई देना चाहूँगा कि मुझे लगता है इस परफॉर्मेंस में आप लोगों का भी बिल्कुल थोड़ा बहुत योगदान रहा होगा।
ना ना ना, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक, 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 नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट, विकास जी, विकास जी, विकास जी, विकास जी, विकास जी, इसमें क्लियर करना चाहता हूँ, हमारी परफॉर्मेंस जो है ना वो जी मीडिया वाले में आएगी, क्योंकि हमारा जो चैनल है वो जी मीडिया जो दूसरा लिस्टेड स्टॉक है
आज बहुत ही शानदार नतीजे थे। ऑन द सीरियस नोट, मुझे लगता है जी में जिस तरह से,
Z M C L.
उसके अंदर आ जाता है।
अच्छा, अच्छा,
ये इसमें एंटरटेनमेंट वाला है, लेकिन हाँ हमारा बाहर से सपोर्ट पूरा है जी एंटरटेनमेंट की परफॉर्मेंस में <laughs> बिना शर्त बिल्कुल।
अच्छा,
और जाहिर सी बात है कि जब एंटरटेनमेंट का सवाल आता है तो सबसे ज़्यादा हम भी जी टीवी या फिर जी टीवी से बुके वाले चैनल से देखते हैं, इसलिए उस लिहाज से आपका कहना एकदम सही है।
नहीं
जी सर बताएं।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। और जिस तरह से जी फाइव जो आपका ओटीटी प्लेटफॉर्म है उसने भी बहुत अच्छी पॉपुलैरिटी बहुत ही कम समय में गेन करा है।
जी।
हाल ही में जो रंगबाज करके शो था उसने भी बहुत पॉपुलर हुआ है। और कल हमने जो अमेरिका में तेजी देखी उसका मेन कारण था नेटफ्लिक्स ने अपने सब्सक्रिप्शन रेवेन्यूज बढ़ाए हैं। तो मुझे लगता है ये फिर भारत में जब एप्लीकेबल होगा तो उसका एक फ़ायदा देखने को मिलेगा। फिर एक प्रोमोटर्स की स्टेक सेल का भी आगे पॉजिटिव ट्रिगर है। तो इन सबको देखते हुए ये स्टॉक अच्छा लगता है, इसमें खरीदारी करें। इसके अलावा जो दूसरा स्टॉक है वो इंजीनियर्स India लिमिटेड। आज ये ऐसे अटकलें हैं कि आज कुछ नुमालीगढ़ रिफाइनरी में 22,000 करोड़ के एक्सपेंशन को सरकार मंजूरी दे सकती है, तो उसका एक सबसे बड़ा फायदा इंजीनियर्स India लिमिटेड जैसी कंपनी को बिल्कुल देखने को मिलेगा। ये नुमालीगढ़ रिफाइनरी भी मेरे जो होम टाउन है दीमापुर, वहां से करीबन 100 किलोमीटर दूर है। मुझे लगता है ये अगर होता तो नॉर्थ ईस्ट के लिए बहुत ही अच्छा होगा डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिहाज से। तो मुझे लगता है Engineers India Limited could be a good play. कल इसमें अच्छी तेजी भी देखी गई थी। तीसरा स्टॉक रहेगा गोदरेज इंडस्ट्रीज, जो कि गोदरेज ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी है। इस स्टॉक में भी पिछले कुछ दिनों की गिरावट के बाद कल एक अच्छी रिकवरी देखी गई। मुझे लगता है अब ये कंटिन्यू रहनी चाहिए, तो यहाँ पे खरीदारी करें। चौथा स्टॉक वापस बजट को ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर पे बिल्कुल फोकस करना चाहिए और वहां पे एक अच्छी कंपनी है एनसीसी। मुझे लगता है ये स्टॉक भी पिछले दो तीन दिनों की गिरावट के बाद अब एक वापस चलना शुरू हुआ है। मुझे लगता है in the run up to the budget यहाँ से 10 से 15 परसेंट की अपसाइड देखी जा सकती है, तो यहाँ पे खरीदारी करें। और पांचवा स्टॉक जो थोड़ी देर पहले मैंने जिक्र किया, चाइना ने जो स्टिमुलस के अनाउंसमेंट, जो स्टिमुलस की इंडिकेशंस दिए हैं, उसका एक फायदा मेटल सेक्टर को देखने को मिलना चाहिए। कल भी ये स्टॉक, ये पूरा सेक्टर सुर्खियों में था, वहां से मैंने वेदांता को पिक किया है। मुझे लगता है वेदांता भी इन लेवल्स पे बहुत अच्छा स्टॉक है और इस खबर के ऊपर आज मेटल सेक्टर में तेजी होनी चाहिए। Vedanta could be bought at these levels.
ठीक है, और रिसर्च के बेसिस पर उन्होंने शेयर दिया है। इंजीनियर्स India, ये आपके सामने गोदरेज इंडस्ट्रीज, एनसीसी और वेदांता, ये आपके शेयर्स होंगे जो आपको बजट तक के लिए भी रखना चाहे तो भले रख सकते हैं। कुणाल जी गुड मॉर्निंग, आपकी तरफ से शेयर आपके।
Good morning Dimpy ji, good morning Anil ji. दो
Morning sir.
Morning sir.
तीन काउंटर्स हैं जिन पर खरीदारी की राय है, जिसमें देखिए सबसे पहले एसआरएफ है, जिसमें मुझे लगता है कि कल एक ब्रेकआउट आते हुए हमने देखा और मुझे लगता है कि एसआरएफ अब वापस से इक्कीस सौ बीस रुपए के लेवल्स छूने के लिए तैयार हो रहा है। तो इन स्तरों पर एसआरएफ खरीदने की राय है। ट्वेंटी फिफ्टी पर स्टॉप लॉस रखना है दो हज़ार पचास पर और इक्कीस सौ बीस रुपए आज के लिए टारगेट होगा। तो पहली खरीद की राय है एसआरएफ पर। दूसरा काउंटर डिम्पी जी आपकी पसंद है यूबीएल, जिसमें मैंने कल भी खरीदारी की राय दी थी और लगभग मेरा टारगेट हासिल हुआ था। आज मुझे लगता है कि फॉलो थ्रू बाइंग देखने को मिलेगी, बड़ा ब्रेकआउट कल आ चुका है और ये काउंटर अब चौदह सौ पचपन, चौदह सौ साठ के लेवल्स दिखाएगा। मौजूदा स्तरों पर खरीदारी की राय है और स्टॉप लॉस तेरह सौ पचानवे पर रखना होगा। और तीसरा काउंटर रिजल्ट से पहले एक्सिस बैंक में मुझे लगता है खरीदारी करनी चाहिए। दो तीन दिनों से काउंटर शांत है, लेकिन इसका स्ट्रक्चर बहुत दमदार है और मुझे लगता है कि जैसे ही नतीजे आएंगे इस काउंटर में आपको दोबारा से तेजी बनते हुए नजर आएगी। मेरा लक्ष्य छह सौ पचासी रुपए का है, छह सौ पचास रुपए पर स्टॉप लॉस रखकर इसमें भी खरीद किराया।
ठीक है, एक्सिस बैंक, यूबीएल और एसआरएफ, इन तीनों पे आप ध्यान रखें। और एसआरएफ के अंदर तो थोड़ा ज़्यादा फोकस होगा क्योंकि कल का मोमेंटम क्लोजिंग का बहुत शानदार था इसका। राकेश जी गुड मॉर्निंग, आपकी तरफ से आज के share?
Good morning Dimpy ji, good morning Anil ji.
Morning sir.
Dimpy ji, पहला कॉल बाय कॉल पहला call buy call Adani port पर है, जिसने काफी समय से पिछले सात दिनों से स्टॉक साइडवेज जोन में था और कल के सत्र में सेकंड हाफ में स्टॉक ने एक पॉजिटिव क्रॉसओवर दिखाया है। 374 का स्टॉप लॉस 398 के टारगेट के लिए अदानी पोर्ट को खरीदने की राय है। और दूसरा बाय कॉल एशियन पेंट्स पर है। पेंट्स के स्टॉक्स अच्छे लग रहे हैं बहुत, Asian Paints and Berger Paint. Asian Paints को खरीदने की राय है। यहाँ पर एक पॉजिटिव क्रॉसओवर देखने को मिला है। 1377 का स्टॉप लॉस 1438 के टारगेट के लिए एशियन पेंट्स को खरीदे।
ठीक है, एशियन पेंट और अदानी पोर्ट्स ये दो शेयर हैं जो कि राकेश जी की लिस्ट में है, दोनों खरीदारी के एक भी शेयर ऐसा नहीं है जो सेल का हो आज, एक भी शेयर ऐसा नहीं है जो सेल।
हाँ कल तो आने, कल तो जिस तरह का क्लोज दिया कहाँ से सेल कॉल आएगा, मतलब आज तो ढूंढने से भी ना मिले सेल कॉल।
और इस बीच हांगकांग का बाजार एक बार मैं आपको वापस से दिखाता हूँ क्योंकि इस नहीं हरे में बस आने को है क्योंकि 31 पॉइंट की ही सिर्फ गिरावट रह गई है।
आ गया हरे में। हम्म हम्म क्या बात।
ये हांगकांग का बाजार आपके सामने है।
आइए कुछ stocks पर फोकस करें। डॉक्टर रेड्डीज अगस्त 2018 में जो श्रीकाकुलम प्लांट पर जांच हुई थी यूएसएफडी की, चार आपत्तियां मिली है। आ, बहुत डरने की जरूरत है या फिर छोटा मोटा मामला है और पुराना मामला है विकास जी?
कल क्लोज होते होते वैसे खबर ही आई थी।
और बंद होते होते ये खबर आई भी थी, तो कुछ हद तक बाजार को पता ही है वैसे, तो कुछ असर पड़ेगा या नहीं?
नहीं बिल्कुल अनिल जी, मोर और लेस कल बाजार बंद होते होते ये खबर आ गई थी, तो ये पचा हुआ न्यूज़ है और ये जो खबर है बहुत ज़्यादा इसके कोई मायने नहीं रखती। मुझे लगता है स्टॉक में एक रेंज बाउंड ही रहना चाहिए, हालांकि पॉजिटिव नहीं लगता है बट नेगेटिव भी थोड़ा सा ही नेगेटिव रहना चाहिए स्टॉक।
ठीक है, इसके अलावा जो ब्रोकिंग हाउसेस में रिपोर्ट्स है जिस पे आज ज़्यादा फोकस किया गया वो एमसीएक्स है। एमसीएक्स के अंदर हमने कल भी बात रखी थी और कल हमारे टारगेट भी अचीव हुए थे। एक बार शुभम, एमसीएक्स आज नंबर्स और हम 84% का एक्सपेक्ट कर रहे थे, डबल हो गए मुनाफा इनका, तो आज एमसीएक्स और दौड़ेगा वापस?
डिम्पी, अगर यहाँ पे देखें कल का जो गेन था वो एंड में हमने देखा कि पूरा गेन उसने गिव अप कर दिया और एक शैडो फॉर्म हुआ है। तो थोड़ा सा मार्जिनली यहाँ पे थोड़ा एनकरेजिंग नहीं था ये पैटर्न, लेकिन जब तक सेवन
नहीं, उसका रीजन है। कल क्लोजिंग वाले शो में हमने कहा था कि Profit आ रहा ले लीजिए, क्योंकि हमने कल सुबह सुबह stock of the day था आई थिंक, आज का हीरो।
Profit हाँ, 780 का टारगेट था, नहीं आज का हीरो में था एमसीएक्स, और उसकी बड़ी वजह यही थी कि इसके नतीजे अच्छे आ रहे हैं और ब्रोकरेज कारोबार होगा।
हाँ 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 हाँ।
मेरे को तो इसके भाव भी ज़्यादा है, 780 का हमारा टारगेट था कल और कल डॉट सात सौ अस्सी इक्यासी का ही हाई बना था फ्यूचर्स में, अगर आप देखेंगे भी तो डॉट वहीं से ही हाई बनाने का नीचे आया था।
अच्छा, आज आज सवाल दूसरा पूछा जाए शुभम जी। शुभम जी, आज गैप से खुले खुलेगा भी, जिस तरह के रिजल्ट तो बहुत ही तगड़े हैं, मतलब तगड़े नहीं बहुत ही अच्छे हैं, तो कहाँ पे Profit बुक करना है ये बताइए।
अनिल जी अगर गैप से खुल के 780 के पार निकल जाता है तब तो मुझे लगता है कि 810 तक भी जा सकता है।
सात सौ तिरासी तो कल भी हुआ था फ्यूचर,
हाँ, तो अगर आज उसके पार निकल जाता है,
कल हमने सात सौ अस्सी का ही टारगेट दिया था।
हाँ, तो वो टारगेट जो है वो एकदम प्रिसाइज लेवल है, और अगर उसके पार निकल जाता है तब मुझे लगता है कि 810 भी आ जाएगा।
हाँ,
फिर कोई बड़ा
अच्छा, सात सौ अस्सी के ऊपर टिकना चाहिए, मतलब
780 के ऊपर
टिकना चाहिए।
रुकना है तो सात सौ अस्सी पचासी की रेंज में रुकेगा, खुलने के बाद बता देंगे ना आप।
राइट, बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक, लेकिन हमने कल जो बात रखी थी जरा वो भी देख लीजिए एमसीएक्स पर क्या थी।
एमसीएक्स फ्यूचर्स यहाँ पर खरीदारी करने की राय है।
ठीक है,
टॉप Loss आज का सात सौ साठ रुपये का है और टारगेट है सात सौ पचहत्तर और सात सौ अस्सी के। एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, अच्छे रिजल्ट की मुझे उम्मीद है, बिल्कुल है, हंड्रेड परसेंट है, लेकिन आपको रिजल्ट के पहले Profit बुक कर लेना है।
हमारी खास पेशकश आज के हीरो में Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी ने एमसीएक्स पर अपनी राय दी थी और देखिए जिस तरह से राय दी थी बिल्कुल सटीक साबित होते हुए।
सिर्फ यही एक रिजल्ट बिल्कुल सटीक आपके सामने नहीं आ रहा, बल्कि भाव से भी हमने आपको बताया था कि नतीजे आने से पहले आपको 780 मिलेगा, Profit बुक कर ले। और अब तक अभी हालांकि रिजल्ट का सीजन शुरुआत ही हुई है, लेकिन शुरुआत में ही हमने टाटा एलेक्सी का जो एनालिसिस किया बिल्कुल सटीक साबित हुआ। इंडियन बैंक, इंडसइंड बैंक माफ कीजिए, केपीआईटी और साथ ही कर्नाटका बैंक तो लाजवाब था, वो तो ज़बरदस्त था।
इंडसइंड बैंक, हम्म,
और उसके बाद से कर्नाटका बैंक काफ़ी अच्छा चला और साथ ही अब एमसीएक्स नतीजे दोगुने होके आए और ये भी अच्छे खासे मुनाफे के साथ रहे।
उसमें ऐसा है कि डीपी हमारी इतनी बैंडविड्थ नहीं कि हर रिजल्ट को हम एनालिसिस पहले ही कर लें, लेकिन कुछ कुछ रिजल्ट्स में ऐसा होता है कि आपकी ग्रिप होती है कंपनी के कारोबार को लेकर, आपको पता होता है, तो उसी हिसाब से हम जो चुनिंदा रिजल्ट एनालिसिस करके आपके सामने रखेंगे किस तरह के रिजल्ट्स आ सकते हैं। वो अब तक पांच जो दिए हैं, पांच के पांच बैंग ऑन टारगेट रिजल्ट। मैं फिर से कहूँगा कि प्राइस एक्शन हमें पता नहीं होता, हमारे हाथ में नहीं होता, होना भी नहीं चाहिए किसी के हाथ में, वो अपनी जगह है। लेकिन जब कहा कि टीसीएस के रिजल्ट को देख के कहा कि केपीआईटी के रिजल्ट बड़े ख़राब होंगे और वैसे के वैसे ख़राब है। केपीआईटी अब इन ख़राब रिजल्ट के दम पर कितना गिर सकता है, जरा कुणाल जी चार्ट पे बताइए, नीचे के लेवल्स क्या आ सकते हैं? शॉर्ट तो है ये पक्का।
अनिल जी देखिए 200 पर सपोर्ट है, 212 रुपए पर बंद हुआ कल, और मुझे लगता है कि एक बार के लिए अगर ये गिरेगा तो 200 इसके लिए एक बड़ा मेजर मेक और ब्रेक लेवल होगा, और 200 के नीचे गया तो फिर इसमें आपको एक सौ पचासी रुपए तक के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि 200 के आसपास इसको सपोर्ट मिलना चाहिए, तो डाउन साइड मुझे लगता है कैप्ड है, 200 के आसपास मुझे लगता है कि एक बार के लिए सपोर्ट आएगा।
ठीक है, एक और कैश का शेयर है बंसल जी, आप देखिए वो है टिन प्लेट। इसकी आय बढ़ी है, 630 करोड़ हो गई है, ये 550 करोड़ से बढ़कर हुई है। इसके मार्जिन में भी सुधार हुआ है और इसका मुनाफा भी बढ़ा है, परसेंटेज के हिसाब से ठीक ठाक बढ़ा है, 13 से 15.5 करोड़ हुआ है। इस पर जरा आप देख के बताइए क्या करना है। नंबर से पहले भी मैंने आपसे इसके बारे में पूछा था।
बिल्कुल डिम्पी नंबर से पहले पूछा था और अब नंबर्स के बाद देखें तो यहाँ पर सपोर्ट जो है ऊपर की तरफ शिफ्ट हुआ है। 150 पर एक अहम सपोर्ट है और 155 एक रेजिस्टेंस है। और कल भी, कल का हाई देखें तो 155 के अराउंड का ही हाई है। डिम्पी 155 के ऊपर निकल के सस्टेन करता है तो स्टॉक बाय मोड पर आएगा, तब 160, 161 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। किसी ने लिया हुआ है तो 150 के स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करें, नई खरीदारी के लिए एक सौ पचपन रुपये के लेवल के टूटने की वेट करना चाहिए।
हम्म, ठीक है विकास जी, दीवान हाउसिंग पे जरा आपका व्यू चाहिए। जब दीवान हाउसिंग टूट रहा था ना तो सभी लोग यही कह रहे थे इसमें तो राकेश झुनझुनवाला की हिस्सेदारी है, देखिए शेयर कहीं ना कहीं रुक के वापस ऊपर आ ही जाएगा। आखिरकार उनकी भी बिकवाली का सौदा आ ही गया। वो पौने एक परसेंट उन्होंने हिस्सेदारी बेच दी, अब शेयर में सिर्फ उनकी ढाई परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी है। कितना फर्क पड़ेगा इस खबर के आने के बाद दीवान हाउसिंग के जो एक कंसोलिडेशन का स्ट्रक्चर बन रहा है उसको?
देखिए डिम्पी, ये जो खबर है सेंटिमेंटली तो ज़रूर नेगेटिव है। जब राकेश झुंझुनवाला जी कोई स्टॉक को बेचते हैं तो उसका एक नेगेटिव रिएक्शन आता है, और वैसे ही जैसे जब वो खरीदते हैं तो उसका एक पॉजिटिव रिएक्शन आता है, तो उस लिहाज से स्टॉक पे दबाव रह सकता है। बट मुझे लगता है जो हाउसिंग फाइनेंस स्पेस या एनबीएफसी स्पेस की मोरलेस जो दिक्कतें हैं वो काफ़ी हद तक दूर हो गई है, और इन लेवल्स के आसपास ये स्टॉक भी ऑलमोस्ट स्टेबल हो गया है 230 240 के लेवल पे। तो मुझे लगता है थोड़ी बहुत डाउन साइड जो नीजक रिएक्शन रहेगा वो जरूर रहेगी, बट उसके बाद स्टॉक में उसके बाद कोई गिरावट नजर नहीं आती। और
ठीक है, एक शेयर और शुभम जरा आप देखिए, इंडिगो रेमेडीज ये अपने डोमेस्टिक कारोबार का कुछ हिस्सा बेचना चाहती है जिससे करीब इनको 600 करोड़ रुपए मिल सकते हैं। दो कंपनी के साथ बातचीत भी चल रही है इंडिगो रेमेडीज, इस पे क्या करें?
डिम्पी, यहाँ पे मुझे आ, कोई ट्रेडेबल, हाँ, बट कोई ट्रेडेबल यहाँ पे पैटर्न नहीं दिख रहा है, तो मेरे ख्याल से अवॉइड करना,
222 का भाव।
छोड़ दें, चलिए ठीक है, जाने दीजिए।
हाँ अवॉइड करने की सलाह।